कि अगें अगें अवरी ट्रिकी सम् यूनिक सम् अभी ज्यान दो मैं फिर वाप सम्झे रहे हैं सम् नम्र सेवन जी पर बोल चुपा बैजी रेगुलर सम्पे सम् नम्र सेवन आप एक बार रीड कर लो इसमी टाइब मैं वो गिवर इंपो का जो टेबल हम बनातें अंडर्स्टैंडिंग लेबल के लिए तो कि पैरागर आप वादा सम् है जब तर जिसको टेबल बीट पूट ने करेंगे समझ में नहीं आएगो आप एक बार रीड कर ले आप एक बार रीड कर दाएगो आइज नहीं आप खिपरोगी नहीं एक बार रादाता आप एक बार रादार इस सूंट यह पिलगी आप पिल्ग कर लो लो डगउ एक given information के लिए मेरे table बना दिया यहां पर हमारे पास अगें थी तरह के लोग है एक skid और अगें परवे skid और unskid 100 skilled workmen जहां से पढ़ना क्रिकी है 100 skilled workmen, 40 semi skilled workmen and 60 unskilled workmen where to work for 30 weeks to get a contract job completed क्याने तीं तरह की लोग लगते हैं skilled वाले, semi skilled वाले, unskilled वाले और सब में कितने कितने लोगें वो भी दिया है तो skilled वाले कितने लोग चाहिए? 100 semi skilled वाले कितने चाहिए? 40 और unskilled कितने चाहिए? 60 to where to work for 30 weeks उनको कितने weeks काम करने 30 weeks काम करने to get a contract job completed याने एक काम ख़तम करने में इतने इतने लोग चाहिए और 30 हफते वो काम करेंगे तो वो job complete हो जाएगा इगरी? आगे the standard of weekly wages where standard of weekly wages सोनिया सुना आपने? standard of weekly wages where rupees 60 rupees 36 and rupees 24 respectively standard of weekly wages wages मतलब इनका rate होआ ना? तो rate आपको दिया है साब साब समझ में आगे rate आपको दिया है और वो भी standard का तो standard का rate हम लिख देते हैं यापर कितना? 60 याँ आपर standard पे rate है 60? 36 बड़? 36 24 24 बरबर? ये आपको standard weekly wages दिया है करते हैं तो तीन तरह के लोग चाहिए एक में 100, एक में 60, एक में 40, so on और वो तीनों मिल करके तीन कैटेगरी के लोग मिल करके अगर 30 weeks काम करें तो एक job मेरा complete होता है अगरी? और उनका कितना कितना उनका rate दे रहे वो भी आपर बता दिया उसके आगे तो जॉब वोज अच्चूली कम्पलीटेड इन 32 weeks तो जॉब वोज अच्चूली वरक और गर करें अच्चूली मतलब यह अट्रेटेट है यह उपर जो था इंफ़मेशन वो स्टैंडर्ड था था अच्छा स्टैंडर्ड में यहां पर यह जो आवर है पुलते हैं आप लो कितना है पुलते हैं जाओ एंड्रेड एंड्रेड वर्टी सिक्स्टी बरबर रोटन आगया है दोसो सेंडर डाल दिया है उसके बाद आया वापस बढ़ते हैं अच्छा सब्सक्राइब नियुक्ते हैं ë जोग वाग्ति अच्छाव इंच्छाव गयां summary बरुकिल दोस्क्षाव मान्य Citizen बरुपी प्र्रमान एंड्रेड ख़क्णा बरुबर and the wages were paid where rupees 65 40 20 200 गरवर इसका भी कितना आ गया 200 यह बादर 200 इगरीड अचाना कुशन खाताम हो गया find out the labor cost variance labor rate variance labor mix variance labor efficiency variance मेरे सब पुछ लिया अब अब तक यह नहीं सबजा पुछन के अंदर के दो figure हमने छोड़ दिये एक 30 weeks और 32 weeks वो नहीं समझा और यह नहीं समझ पाए कि कितना बंद रहा है आपर एक unit है standard इतने का है actual कितने का है वो भी होता है ना standard यहां पर कभी कभी होता एक unit यहां पर होता है 500 unit तो हम standard को change करना है वो क्या करना है दो एक लिए दोनों से में कि यह 30 का है वो 32 का है टेबल बनाने के बाद ही खस गया हमको सर लेकिन units नहीं अपर होता है हाँ हाँ बोलो बोलो जब तक आप बोलो गए आशर आएगा नहीं हारेगा आदमी आपना opinion रखे ना भई अच्छा आपने तो एक तम स्टेटमेंट ही दे दिया इसको 30 रग दे 32 कर दे तो यह standard को change करना है पक्का कितने रगेते हैं कि यह ऐसा है ऐसा ही है मतलब और तो कुछ दिखी नहीं रहे ना बरबर पका समझा और तो कुछ option नहीं है आपने पास हाँ सुनी आपके मन में कुछ उतर उतर है तो same है ना हाँ हाँ तो तो mix नहीं होगा mix नहीं होगा हाँ mix में होगा जब यह total scheme आ गया तो mix का calculation नहीं हाई तो पुछाए पुछाए हाँ हाँ very good मैं आपको बताओ यह पूरा concept बलत है क्यूंकि वह hours के नहीं है एकसेक्लिए यह 100 जो लिखा यह standard hour लिखते है क्यों करें ना आप सरा क्या hour था 100 अंड्रेड मैं लोग आपके तो कौन से भी कलेट डाला था आप से गलत ही आया ना अपका समझा क्या हुआ पुछाए का नाम ही चेंज कर गया ना standard hour की जगा standard people डाल गया तो हमने number of people नहीं डालना है वो कितना काम करते हैं वो डालना है पहला तो यह वार समझ में आया कि जो हमने input किया 140,60 यह गलत है तो यह भी गलत ही होगा ना यहां पर यह इतने number of people हैं हमें इतने hours चाहिए कितने काम किया उन्होंने hours चाहिए try to work out कितने hours कैसे होगे सुच हो जरा समझ में आप कैसे hours निका दोगे यहां पर मैं वापस लिखता हूँ मेरा statement number one statement showing standard and activity यह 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 सबस्क्राइब तो आवा, वैसं किसी गण वाले तो, पाले थो कोदेशा पाले तो आएगे तो, तो 5-0-0 अहां करोंट देघा और कल्क्युलेटर डो वधिर प्रॉपमेदी हवर जयीट पॉस जिकरशन पाइड परॉप्पूँट इन को एप पॉसरे पॉसरे सच्जू ठीसलियोड़ Megashap थिर्टी मिक्स किया पॉर न प्षाइब पॉर ने प्षाइब नियुक्त वाइब नियुक्त पॉर्षक एटे वाइब का बागत श्रॉजन पर अपनों? नजीन आप पताएं कि आपको? पॉर्षक पॉर्षक अपर पुछ थे खैसे में चाहिए? सब्सक्राइब कर दो कर दो कर दो कितने दिन काम किये या कितने घंटे काम किये कुछ दिये है किवीक्स में है сейчас maids między Kingdom करता है तो सौ आदमी मंटिप्लाई करो हन्रेट मंटिप्लाई बाइए ठटी हाज जो काम वह रहा है इवी कहां थीचिंव आ कर दो कैसे टिछ हए अब रवाक जिन गिपलाइब थर्टी कर लें कितना गया? 3,000 वीकली आवर्ज बने 3,000 अभी आवर्ज भी एक यूडिट उप मेजरमेंट है तो ऐसे वीक भी तो इन उप मेजरमेंट है अगर मैं कहता है वो पाँच दिन काम करें एक दिन में आज घंटे पांच दिन काम करें, एक दिन में आठ घंटे, तो हंडेर मुल्टिप्लाइब आवर्स, तो यह बन गया तुमारा 4000 आवर्स, ऐसा कुछ भुआ ना, फ्लेक्सिर बजट में पी तो सीखा है हमने, कि सो मजदूर है, हर मजदूर दो घंटा काम करता है, तो टोटल आवर्स किते होगे 200, यहापर बोला गया, यह आवर्स और डेज ना देते हुए, सीधा 30 वीक्स बोल दिया, तो 30 वीक्स में भी आवर्स ही होते हैं ना वही, आवर्स मेक्स अप योवीक, राइट, तो उन्होंने बंडल दे दिया, कि 30 वीक्स, 30 वीक्स की जगा, अगर मैं 540 आवर्स द करना है, with the number of people, यह लोग है, 100 लोग, तो 100, 100 people multiply by 30, तो यहाँ पर हम लोग एक वर्किंग कर लेते हैं, ताकि आपका यह कॉलम ज़र अच्छे से रहे, एक वर्किंग मना लेता हूँ, that is your calculation of standard hours, calculation of standard hours, तो skilled में 100 workmen multiply by 30 weeks, पता answer कितना है, 3000, तो थोड़ा मैंने पूरा लिखा, 3000 hours, वैसे ही, सेवी skilled में, किते रोग हैं, हमारे पास, 40 people है, 40 workmen, यह 40 workmen भी तो 30 हफते ही काम कर रहें ना, सब लोग मिलके काम कर रहें, यह बन गया 1200 hours, और अंट्स्क्रिट में, में 60 workmen हैं, और वो लोग भी तो 30 हफते ही काम करते हैं, यह 1800 hours है, जो आपको यहां लिखना है, यहां पर आएगा 3000 hours, 1200 hours, 1800 hours, यहां रखें, आवर ही चाहिए यहां पर, यहां रखें, इसके पहले अब material वाला sum किया था, एक kilo वाला था, एक ton वाला था, तो हमने uniform किया न, वरेवर material में unit of measurement क्या क्या होते हैं, kilos, tons, liters, dozens में से होते हैं, material के अंदर, तो लेवर के अंदर, आवर ही चाहिए न, आवर weekly भी हो सकता है, आवर daily भी हो सकता है, आवर monthly भी हो सकता है, क्या फरक पड़ता है, समझा, यहां आपर weekly आगया hours, तो आपने week के साथ से multiply, यहने, अब इसका rate भी तो question में दिया था, उस इसे, तो यह weekly hours हो है, यह आवर भी हो है, तो यह rate भी आपका weekly है, एक हफ्ते का rate है, 60, 36, 24, बरबर, actual में भी आप, actual का भी प्रॉब्लम होगा, यह जो 80 दिया हुआ है, यह आपर भी आपको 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 काप कर लो ना, calculation of actual hours, यहाँ पर भी कॉंसर, skill में, कितने लोग है, 80 people, 80 workmen, very good, multiply by 32 weeks, आपको आपको आपको, बोलो कितना रहा है, 2560, 2560, 2560 hour, और semi-skilled की बात करें, तो यहाँ पर 50 लोग है, 50 workmen, multiply by 32 weeks, 1600 hours, और unskilled की अगर बात करते हैं, तो यहाँ पर 70 workmen है, 70 है ना, यह लोग भी 32 hours week काम करते हैं, तो यहाँ पर हमें डालना है, 2560, यहाँ पर हमें डालना है, 1600, यहाँ पर डालना है, 2240, और इनका भी rate weekly है ना, तो multiply by 65, multiply by 40, and multiply by 20, बरबर, रुच जाओ, आप भी वो टॉपिक नहीं समझा, कि the given standard is for how many unit, and actual is for how many unit, यहाँ पर तो weeks दिया है ना, कितने आपटे काम हो रहे हैं, क्या रखे आपको कहीं, तो पूरे question में कहीं पर भी output दिया है, क्या उपर क्या लिखते हैं, आपको लिखते हैं, output के कितना quantity बनाने के लिए इतने time लग रहे हैं, पूरे question में कहीं पर भी output नहीं दिया हुए, तो क्या मान के चलेंगे, the given is also for one unit, actual is also for one unit, यहां पर हम लिखते हैं, for one unit, यहां एसा लिखते हैं मैं, output यहां पर है, one unit, और output यहां पर भी है, one unit, दोनों सेम है, अब notice करो, actual hour, standard hour, और very close वी चुदे है, जदर various नहीं हैं न, जदर various नहीं है, ओके, तो यह वरी close future, मतलब दोनों are comparable, अगर यह बहुत कम होता, बहुत ज्यादा होता, तो हमें change करना पड़ता है, क्योंकि यह एक का है, अगर यह पचास का है, तो जाहिर बात है, यह जादर रहेगा, यहाँ पर देखें, आपको conversion का दुरुत ने पड़ा, यहाँ पर standard hour को convert week के साब से करना पड़ा, और कुछ ने, एक वकीं कमारा बच गया, उसके बन यह दो वकीं आए, याद रहेगा, इस तो याद रहेगा, इस तो याद रहेगा, हमने heading डाला है, 1,80,000, यहाँ पंगरें? 6,000, 43,200, 43,400, 43,000, 43,200, 43,200, किसका total भी बताएं प्लीज मझे? 2,66,400, 2,66,400, 6,400, 6,400, 6,400, 6,400 आवर जाया, अलग आया है के बही? प्लीज मरेंगा ना? यहाँ बताएं? 1,66,400, 6,400, 64,000, और? 44,800, टोटर अब जिस? 275,200, 275,200, 200, इसके आगे निगा सकते हो, 5 पेरिये हैं? Yes, sir. सुर्य है मैंड़? ठीक है, अभी स्लोगे हैं? Yes, sir. कि आप मैं दो बर आपको सम्झे, बोरें दो को? आप अजो? आप नहीं आपको अपर देकल में नहीं बाएं? बताएं अज़एं